नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों बात करेंगे टाटा पावर के शेयर के बारे में। इस स्टॉक में तूफानी तेजी देखने को मिल रही है आप सभी को। एंड कल मैंने आप सभी के साथ सीधे सीधे शेयर करा था, कुछ स्टॉक शेयर करे थे जहां पे बड़ी तेजी आ सकती है। एंड ये स्टॉक रिजल्ट्स के बाद करेक्ट हो गया था अराउंड 216 टू 12, 212 रुपीस का मैंने एसएल दिया जब वहां 216 पे आए स्टॉक, क्योंकि इस स्टॉक में जो रिजल्ट्स के दौरान गिरावट हुई थी वो आपके लिए एक मौका ही था। एंड अभी क्या करना चाहिए इस स्टॉक में, इसके बारे में जानेंगे। साथ ही साथ बात करेंगे क्या अभी भी एक फ्रेश एंट्री ली जा सकती है क्या। तो चलिए दोस्तों इसी के बारे में जानते हैं, वीडियो में बात करते हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज यार इसको सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। एंड दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आए, इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज यार इसको लाइक भी कर देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। दोस्तों टाटा पावर के बारे में बात करें तो स्टॉक में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 90 लाख शेयर्स ट्रेड हो चुके हैं एंड मार्केट खुले हुए लगभग दो घंटे हो गए हैं। स्टॉक के एवरेज वॉल्यूम्स लगभग 1.9 करोड़ शेयर्स के हैं, यानी कि ऑलमोस्ट आधे शेयर्स ट्रेड हो गए हैं शुरुआती दो घंटे में ही। एंड स्टॉक लगभग दो परसेंट से ज्यादा की तेजी दिखा रहा है एंड डे हाई पे ट्रेड कर रहा है, ढाई परसेंट ऊपर है, 227.35 का हाई है, 227 पे ट्रेड कर रहा है। इस स्टॉक पे कल भी मैंने आप सभी के साथ बाय रिकमेंड करा था एंड आज भी मुझे लगता है ये स्टॉक जिस हिसाब से जा रहा है अपने पास्ट अभी रिसेंट के जो हाइज हैं वो ब्रेक करेगा। स्टॉक में सबसे पहले आपको चार्ट पे नजर डालनी होगी दो जून, यानी कि सेकंड ऑफ जून से लेकर सात आठ आठ जून तक ये स्टॉक अराउंड 233 के लेवल्स पे ट्रेड करा एंड वहां से आप सभी ने एक शार्प करेक्शन देखी एंड उस करेक्शन में इस स्टॉक ने 200 का लेवल भी ब्रेक करा जहां 191 तक लो लगाया स्टॉक ने। हालांकि क्लोजिंग 194 की मिली एंड अगले दिन ही स्टॉक फॉल्स ब्रेकआउट दिखाया एंड अगले दिन तुरंत 200 के ऊपर आया स्टॉक एंड 200 के ऊपर ट्रेड करने लगा, कंसोलिडेट करा कुछ दिन एंड उसके बाद 212 के ऊपर जैसे ही निकला स्टॉक चार्ट दोबारा से पॉजिटिव हो गए। आप सभी के साथ रिकमेंडेशन भी आई बाय की एंड होल्ड करने की एंड स्टॉक में तेजी बनी अराउंड, देखिए आप एग्जैक्टली 233 का 25 जुलाई को हाई लगाया है स्टॉक ने, जो कि इसके जब गिरावट शुरू हुई थी 233, 234 से 7 जून को उसी के पास गया, यानी कि वो रिसेंट के जो पास्ट के जो हाइज थे वो रेजिस्टेंस के रूप में काम करे। रिजल्ट्स आया, दोबारा गिरा स्टॉक एंड दोबारा से यूटर्न मार के ऊपर आता हुआ दिख रहा है ये शेयर। अब इस स्टॉक के लिए पहले टारगेट अराउंड 232 के होंगे, अभी 227 पे ट्रेड कर रहा है तो दो सौ बत्तीस रुपए तक तो ये शेयर मुझे डायरेक्ट जाता हुआ दिख सकता है एंड हो सकता है आज ही ये शेयर 230 रुपए तक जाए। तो जिसके पास पोजीशन है उसे बिल्कुल भी इस स्टॉक से अभी दूर नहीं होना है। अब बात करते हैं बड़ी तेजी के बारे में। तो बड़ी तेजी के बारे में बात करें, अगर 233, 234 का लेवल स्टॉक ऊपर में क्लोजिंग में निकालता है तो ये स्टॉक अराउंड 242 से लेकर 245 तक जाने के लिए तैयार हो जाएगा। दोस्तों लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये स्टॉक बहुत ही शानदार है, मैं आपके साथ ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं।
कंपनी ने अपने रिजल्ट्स के बाद जो कमेंट्री करी है वहां पे आप सभी को पता है, मैंने आपके साथ शेयर करा है कि कंपनी अगले पांच साल में लगभग पिचहत्तर हजार करोड़ का केपेक्स करने वाली है, यानी निवेश करने वाली है। एंड एफ वाई ट्वेंटी थ्री यानी इसी वित्त वर्ष में कंपनी चौदह हजार करोड़ का निवेश करेगी, जिसमें से दस हजार करोड़ का निवेश जो है रिन्यूएबल्स में होगा। तो ये काफी ज्यादा आगे के लिए अट्रैक्टिव चीजें दिख रही हैं एंड स्टॉक अपने फील्ड में मार्केट लीडर है ऑलरेडी। इस स्टॉक में ट्रेडर्स हो या फिर इन्वेस्टर हो, दोनों ही काफी ज्यादा एक्टिव रहते हैं, लेकिन पिछले कुछ दिनों में वॉल्यूम्स मिसिंग है दोस्तों। अगर फ्राइडे की ही बात करें तो फ्राइडे के सेशन में भी इस स्टॉक में अराउंड थर्टी ट्वेंटी सिक्स परसेंट की डिलीवरी परसेंटेज देखी गई है, यानी कि डिलीवरी परसेंटेज बहुत ही कम आती हुई दिख रही है। दैट मीन्स ये आपको सजेस्ट कर रही है कि लोग सुबह खरीद रहे हैं, शाम को बेच रहे हैं, लेकिन माल घर लेके नहीं जा रहे। अगर हमें एक डिलीवरी के साथ वॉल्यूम प्लस डिलीवरी प्लस 233 के लेवल्स का ब्रेकआउट मिल जाए तो ये स्टॉक काफी ऊपर जाने के लिए तैयार है। अगर इनमें से नहीं भी होता तो ट्रेडिंग व्यू से ही भी 232 तक तो ये स्टॉक डायरेक्ट जाता हुआ दिख रहा है मुझे। इनफैक्ट इंट्राडे में आज भी ये स्टॉक 230 231 तक इजीली जा सकता है, जिस हिसाब से इसमें वॉल्यूम्स आ रहे हैं, जिस हिसाब से इसका चार्ट फॉर्म हो रहा है एंड डे हाई पे ट्रेड कर रहा है, स्ट्रेंथ दिखा रहा है ये स्टॉक। एंड आज जब मार्केट ऊपर से मॉर्निंग में गिरी तो ये स्टॉक ने करेक्शन बिल्कुल भी करेक्ट नहीं हुआ, ये स्टॉक इनफैक्ट ऊपर ही जाता दिख रहा है। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से आपको खरीदने के मौके ढूंढने चाहिए और एक फ्रेश एंट्री के लिए या तो आप 233 के ऊपर बाय करें क्लोजिंग मिले तो, या फिर थोड़ा 225 के अराउंड ये मिल जाए तो 220 के एसएल से बाय करें। और जिसके पास है वो होल्ड करे, अभी बेचना नहीं है। दो सौ बत्तीस रुपए तक ये स्टॉक जा, डायरेक्ट जा सकता है, तो वहां पे आप चाहें तो प्रॉफिट बुक कर सकते हैं या फिर आप वेट कर सकते हैं 233 के ऊपर निकलने का। तो ये पूरा व्यू बन रहा है टाटा पावर के स्टॉक को लेकर। होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.